तो दोस्तों देखिए, ये चाय पत्ती और हमारे आंवले का पाउडर जो है एकदम से इसमें डालने के बाद मैंने पाँच मिनट तक उबाला, इसका अच्छी तरह से डिकॉक्शन बनाया और अब इसे मैंने ठंडा करने के लिए रख दिया था। तो ठंडा करने के बाद ही आपको करना क्या है कि आप कोई भी Shampoo इसमें डाल सकते हैं। तो इसी डिकॉक्शन के पानी में आप डालेंगे, या तो आप कोई भी देखिए जो भी Shampoo आप इस्तेमाल करते हैं, मैं दो तीन प्रकार के Shampoo आपको दिखा रही हूँ, ज़रूरी नहीं है कि जो मैं दिखा रही हूँ वही डालना है। ये हर्बल Shampoo आप इसी में डाल सकते हैं। देखिए आंवला भृंगराज का Shampoo है, ये बहुत अच्छा रहता है और ये आप इसमें डाल सकते हैं, या फिर आप जो भी Shampoo इस्तेमाल करते हैं आप इसमें डालिए, लेकिन तभी डालिए जब आप इस तरह से डिकॉक्शन बनाकर तैयार कर लीजिए। और अगर आपके पास आंवले का पाउडर नहीं है तो आप नींबू, आधा नींबू भी या आधे से थोड़ा कम नींबू भी इसमें निचोड़ कर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आंवले का पाउडर इस्तेमाल किया है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात फ्रेंड्स कि मैंने ये लोहे की कढ़ाई ली है, तो मैं हमेशा लोहे की कढ़ाई का ही इस्तेमाल करती हूँ। और अगर आप चाहें, अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो आप किसी और कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब जो है ये ठंडा हो चुका है और हम इसमें ये Shampoo डाल देंगे। Shampoo डालने के बाद हमें अपने बालों में बहुत अच्छी तरह से रिंस करके ही अपने बाल धोने हैं। तो बहुत धीरे-धीरे से मसाज करते हुए ही आप बाल धोएंगे और उसके बाद देखिए आपके बालों में कितनी बढ़िया चमक आ जाती है। तो और, और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात फ्रेंड्स, हम बताते हैं आपको कि चाय पत्ती का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं। चाय पत्ती में कुछ ऐसे मिनरल्स पाए जाते हैं, या जैसे कि, अ, इसमें कुछ ऐसे और बहुत सारे विटामिन्स भी पाए जाते हैं, अ, तो जो आपके बालों की हमेशा रक्षा करते हैं। तो इसलिए हम मेहंदी वगैरह में भी इसी का इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आप Shampoo करने जाएं अपने बालों में तो इस तरह की टेक्निक आप अपना कर ही अपने बाल धोएं। तो thank you friends, इसी तरह से और भी मैं बालों को धोने के या फिर और भी ब्यूटी, अ, टिप्स आपके लिए लाती रहूँगी। तो आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा कि ये नुस्खा आपको कैसा लगा। Bye friends.